Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए गाइस, SSC GD 2024 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो इस वाले वीडियो में हम लोग SSC GD 2024 का न्यू सिलेबस देखेंगे। सिलेबस में क्या चेंज हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा। रीजनिंग के टॉपिक से क्या पूछा जाएगा, जीके जीएस के टॉपिक से क्या पूछा जाएगा, मैथ के टॉपिक से क्या पूछा जाएगा, हिंदी और इंग्लिश के टॉपिक से क्या पूछा जाएगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा। जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे ध्यानपूर्वक तभी आप लोगों की हर बात अच्छे से समझ में आएगी। तो देखिए, SSC GD के ऑनलाइन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। 24 नवंबर से आप लोग फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं और फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 31 दिसंबर 2023। ठीक है, एग्ज़ाम डेट की अगर हम बात करें तो एग्ज़ाम जो है आप लोगों का सीबीटी होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। 20 फरवरी से 12 मार्च के बीच में आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। जैसे कि मान लीजिए आप लोगों ने फॉर्म भरा और फॉर्म में अगर गलती हो गई तो आप लोग फॉर्म जो है वो कैसे करेक्शन करेंगे, तो 4 से 6 जनवरी 2024 के बीच में आप लोग अपना फॉर्म जो है वो करेक्शन कर पाएंगे। एडमिट कार्ड के बारे में कोई जानकारी नहीं है। फीस की अगर हम बात करें, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की फ़ीस जो है वो सौ रुपये है। एससी एसटी की फ़ीस कुछ भी नहीं है। एससी एसटी के लिए फॉर्म बिल्कुल फ्री है। ऑल कैटेगरी महिलाओं के लिए भी कोई फ़ीस नहीं है। जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले जो बच्चे हैं वो फीस जो है ना debit card, credit card, net banking, e challan के माध्यम से फीस जो है वो सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, तो फीस के बारे में मैंने आप लोगों को जानकारी दे दी है। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो देखिए, इसकी में जो एज लिमिट है, मिनिमम एज जो है आप लोगों की 18 साल और मैक्सिमम एज जो है आप लोगों की 23 साल होनी ज़रूरी है। और एज लिमिट में छूट भी दी जाएगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो इसमें टोटल वैकेंसी जो हैं 26,146, कितनी है, 26,146 वैकेंसी है। इसमें आप लोगों को अपनी एक सीट पक्की करनी होगी। अब हम आते हैं इसके सिलेबस के ऊपर, एग्जाम पैटर्न के ऊपर। सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, तो देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं, कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं ताकि समझने समझने में आसानी रहे। संशोधित SSC GD कांस्टेबल परीक्षा पैटर्न के अनुसार टीयर वन परीक्षा एक ऑनलाइन बहुविकल्पीय आधारित परीक्षा है। अगर आप लोग SSC GD 2024 की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये परीक्षा जो है आप लोगों की सीबीटी ली जाएगी, यानी कि computer based test CBT online exam आप लोगों का होगा। तो प्रैक्टिस कर लीजिए आप लोग। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि परीक्षा में कुल 80 प्रश्नों के साथ 4 खंड शामिल हैं। प्रश्नों के साथ में 4 खंड शामिल हैं। SSC GD कांस्टेबल टीयर 1 परीक्षा की अवधि जो है ना टोटल 60 मिनट की रहेगी। कितने मिनट की रहेगी? 60 मिनट की रहेगी।
कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीई अंग्रेजी, हिंदी और तेरह क्षेत्रीय भाषाओं में आयोजित की जाती है। असमिया, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू, इन भाषाओं में आप लोगों की जो परीक्षा है एसएससी जीडी की वो ली जाएगी। टोटल तेरह भाषाओं में परीक्षा ली जाएगी। अगर आप हिंदी में परीक्षा देना चाहते हैं तो हिंदी में दे सकते हैं, अंग्रेजी में देना चाहते हैं तो अंग्रेजी में दे सकते हैं। और भी भाषाएं इसमें मैंने आप लोगों को बता दिया है। दूसरी बात, एसएससी जीडी ऑनलाइन टेस्ट में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.50 नकारात्मक अंकन है। देखिए, मैं आपको पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूं, इसमें माइनस मार्किंग है। जो क्वेश्चंस आपको आ रहा है वही क्वेश्चंस आपको करना है, जो क्वेश्चंस नहीं आ रहा है उस क्वेश्चंस को आपको छोड़ देना है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो प्रश्नों का लेवल क्या रहता है, प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे, किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ऑनलाइन परीक्षा में पूछे गए प्रश्न जो है ना, हाई स्कूल दसवीं स्तर के होंगे। ठीक है, ये भी आपका जो डाउट था वो क्लियर हो चुका है। अब हम सीधे आते हैं इसके एग्जाम पैटर्न के ऊपर। एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, क्योंकि अगर आप किसी भी परीक्षा की अगर तैयारी करते हैं तो उसके एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में जान लेना अति आवश्यक है। सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की। देखिए, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में 20 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 40 नंबर के। इसके बाद जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 40 नंबर के। ये भी क्लियर हो गया आप लोगों का। मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें तो गणित में क्या-क्या पूछा जाएगा। देखिए, गणित में 20 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 40 नंबर के। ये तो आपको पता ही है कि हिंदी और इंग्लिश ऑप्शंस में आपको एक चुनना होगा, हिंदी या इंग्लिश। तो अगर आप हिंदी वाला पेपर हल करना चाहते हो तो हिंदी वाला हल कर सकते हैं, इंग्लिश वाला करना चाहते हैं तो इंग्लिश वाला भी कर सकते हैं। तो इंग्लिश में 20 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 40 नंबर के। ठीक है, टोटल इसमें देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं, टोटल इसमें 80 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 160 नंबर के। ये भी डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाता है। अब हम आते हैं सिलेबस के ऊपर। काफी बच्चे पूछते हैं कि जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में सिलेबस क्या रहेगा, जान लीजिए आप लोग। देखिए, सिलेबस की अगर हम बात करें तो सिलेबस में देखिए उपमा हो गया, समानताएं और भेद, स्थानिक दृश्य, स्थानिक उन्मुखीकरण, दृश्य स्मृति, भेदभाव, अवलोकन, संबंध अवधारणाएं, अंकगणितीय तर्क और आलंकारिक वर्गीकरण, अंकगणित संख्या श्रृंखला, अशाब्दिक श्रृंखला, चित्रात्मक वर्गीकरण, कोडिंग और डिकोडिंग। ये तो हो गया आप लोगों का रीजनिंग का, रीजनिंग वाला पार्ट। अब बात कर लेते हैं जीके और जीएस की। तो जीके और जीएस में क्या-क्या पूछा जाएगा वो भी जान लीजिए आप लोग। देखिए, जीके जीएस में खेल से क्वेश्चंस होंगे, इतिहास से क्वेश्चंस पूछे हो जाएंगे, भारत और उसके पड़ोसी देश संस्कृति से क्वेश्चंस होंगे, भूगोल से भी क्वेश्चंस होंगे, आर्थिक दृश्य, आर्थिक परिदृश्य, सामान्य राजनीति, सामान्य राजनीति, भारतीय संविधान से क्वेश्चंस होंगे, वैज्ञानिक अनुसंधान, वैज्ञानिक अनुसंधान से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये तो हो गया आप लोगों का जीके जीएस। अब बात कर लेते हैं मैथ की। तो मैथ में क्या क्या पूछा जाएगा? संख्या प्रणाली, संख्या, संख्याओं से संबंधित समस्याएं, पूर्ण संख्याओं की गणना से क्वेश्चंस होंगे, दशमलव और भिन्न से क्वेश्चंस होंगे, संख्याओं के बीच संबंध से क्वेश्चंस होंगे, मौलिक अंकगणितीय, मौलिक अंकगणितीय संक्रियाएं, मूल अंकगणितीय संक्रियाएं, प्रतिशत, अनुपात और समानुपात, औसत ब्याज, ब्याज मतलब इंटरेस्ट रेशियो, अनुपात को बोलते हैं, लाभ और हानि यानी कि प्रॉफिट और लॉस, छूट, डिस्काउंट, क्षेत्रमिति, समय और दूरी, अनुपात और समय, समय और कार से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये तो हो गया आप लोगों का मैथ का। इंग्लिश की अगर हम बात करें, रिक्त स्थान की, रिक्त स्थान को भरना, त्रुटि का पता लगाना, वाक्यांश प्रतिस्थापन, पर्यायवाची विपरीतार्थक परीक्षण बंद करें, वाक्यांश और मुहावरे का अर्थ, वर्तनी, एक शब्द प्रतिस्थापन, समझ बूझ कर पढ़ना। ये तो हो गया आप लोगों का अंग्रेजी वाला पार्ट। अब बात कर लेते हैं हिंदी वाले पार्ट में। तो हिंदी वाले पार्ट में क्या क्या पूछा जाएगा वो भी जान लीजिए आप लोग। तो देखिए हिंदी वाले पार्ट में सर्वनाम हो गया, वाक्य संशोधन, लिंग, वचन, कारक, काल एवं वर्तनी शुद्ध क्रिया क्रिया एवं क्रिया भेद, विश्लेषण, संधि, समास, रिक्त स्थानों की पूर्ति, मुहावरे, लोक तृतीया, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, अपठित गद्यांश, रचनाएं एवं रचनाकार इत्यादि से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब बात कर लेते हैं सामान्य जागरूकता की। तो सामान्य जागरूकता में भारत और उसके पड़ोसी देश से क्वेश्चंस होंगे, खेल, भारतीय संविधान, संस्कृति से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, भूगोल और आर्थिक दृष्टि से क्वेश्चंस होंगे, सामान्य राजनीति, वैज्ञानिक अनुसंधान से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ध्यानपूर्वक देखिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये तो हो गया आप लोगों का सिलेबस। तो एग्जाम पैटर्न भी मैंने आप लोगों को बता दिया है और इसका सिलेबस क्या रहेगा वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो देखिए SSC GD में मैं आप लोगों को हिंदी की तैयारी बहुत ही अच्छे से कराने वाला हूँ। क्लासेस जो हैं आप लोगों की कल से या एक या दो दिनों के बाद आप लोगों की जो क्लासें हैं वो स्टार्ट हो जाएंगी। स्पेशली के तौर पे मैं आपको हिंदी की तैयारी कराऊंगा अपने दूसरे चैनल पर, और पहले चैनल पर आपको मिलेंगी क्लासें सामान्य जागरूकता की, ये वाली सामान्य जागरूकता की क्लासें जो है आप लोगों को मिल जाएंगी। अंग्रेजी की क्लासें आप लोगों की और मैथ की क्लासें, जीके जीएस की क्लासें भी आपको हमारे पहले चैनल पर नहीं मिलेंगी, जीके जीएस की। गणित की क्लासेस और अंग्रेजी की क्लास, क्लासेज आप, आप लोगों की तभी स्टार्ट होंगी जब आप लोगों का रिस्पॉन्स जो है अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।